नमस्कार बच्चों, आज मैं फिर उपस्थित हो गई हूँ आपको एक नया, एक नई कविता या एक नया दोहा पढ़ाने के लिए। तो आज मैं जो आप लोगों को पढ़ाऊँगी बच्चों, वो है तुलसी के दोहे। इसके जो कवि जो हैं वो है Goswamy Tulasidas. ठीक है, तुलसीदास जो है बहुत प्रसिद्ध रचनाकार रहे हैं और ये जो है भक्ति काल के भक्ति काल के राम राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि रह चुके हैं। ठीक है, कबीरदास, तुलसीदास जो है ये बहुत प्रसिद्ध कवि रह चुके हैं। तो कबीरदास जो है वो कृष्ण भक्त के शाखा से हैं, तो राम तुलसीदास जो है राम भक्ति शाखा से हैं। तो यहाँ पे जो है आज हम लोग पढ़ेंगे तुलसीदास के बारे में। तो मैं सबसे पहले नियम अनुसार छोटा सा मैं उनका परिचय दूंगी, फिर बाद में जो है कठिन शब्द के अर्थ आप लोगों को बताऊंगी और उनका उद्देश्य। ठीक है, पहले देखेंगे Goswamy Tulasidas Hindi साहित्य के भक्ति काल की राम राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि हैं। तुलसीदास का जन्म सन 1532 में उत्तर प्रदेश के राजापुरा में हुआ। 1532 अर्थात फिफ्टीन थर्टी टू। उनके पिता का नाम आत्माराम और माता का नाम हुलसी था। कहा जाता है कि जब तुलसीदास जी का जन्म हुआ तब उन्होंने राम नाम का उच्चारण किया था। ठीक है, कहा जाता है कि जब उनका जन्म हुआ था तो उनका पहला शब्द जो था राम का था, इसीलिए आगे देखेंगे क्या हुआ। तब उन्होंने राम नाम का उच्चारण किया था, इसीलिए उनके बचपन का नाम राम बोला पड़ा। तो तब से जो है उनका नाम का क्या रखा गया बचपन से ही राम बोला पड़ा। क्यों राम बोला पड़ा? क्योंकि वो जब पैदा हुए थे तो उनके मुंह से जो है पहला शब्द जो है उच्चारण जो उन्होंने कहा किया वो था राम का, तो इसीलिए उनको राम बोला उनका नाम पड़ गया। तुलसीदास भगवान राम के अनन्य भक्त थे। वे जो है राम के बहुत सबसे ज़्यादा भक्ति राम की किया करते थे। उनकी प्रमुख रचनाएं हैं रामचरितमानस, विनय पत्रिका, गीतावली, दोहावली, कवितावली आदि उनकी प्रमुख रचनाएं थी।
उनकी मृत्यु कब हुई? 1623 1623 में उनकी जो है मृत्यु हुई और काशी में इनका देहांत हुआ। तो ये जो था छोटा सा संक्षिप्त परिचय था इनका। अब मैं आप लोगों को इनका उद्देश्य बताऊँगी कि उन्होंने क्या उनका आशय था ये लिखने के। इन दोहों के द्वारा छात्र अच्छे कर्म करने और नैतिकता से जीवन बिताने की सीख प्राप्त कर सकते हैं। तो अब ये जो दोहे दिए हैं, इसमें जो है एक पंक्ति, दो, तीन, चार, पाँच पाँच पंक्ति, ये लाइन अच्छा पाँच जो है पंक्तियाँ हैं। तो हम सबसे पहले ये समझेंगे कि दोहा किसे कहते हैं। दोहा का अर्थ है दो लाइन की जो कविता होती है या जो इन्होंने दोहा लिखा है उसे कहते हैं दोहा, जिसमें दो लाइन होती है। ठीक है, अब यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कि पांच जो है दो दो करके पांच उन्होंने पंक्तियाँ लिखी हैं, तो इसीलिए इसे दोहा कहा जाता है। तो अब सबसे पहले जो है मैं पहला दोहा पूरे पढ़ूंगी, बाद में जो है आपको एक एक दोहे का अर्थ भावार्थ समझाती जाऊंगी। मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, पालई पोसई सकल अंग तुलसी सहित विवेक। जय चेतन गुल दोषमय विश्व किन्हीं करतार, संत हंस गुण गहिए गही पाए परिह, परिहरि वारी विकार। दया धर्म का मोल है पाप मोल अभिमान, तुलसी दया न छाड़िए जब लग घट में प्राण। तुलसी साथी विपत्ति के विद्या विनय विवेक, साहस सकृति सुसत्यव्रत राम भरोसे एक। राम नाम मणि दोष दीप धरु जी धरी द्वार, तुलसी भीतर बाहिरो जो चाहसी उजियार। बहुत ही कठिन शब्द है इसके, उनके अर्थ मैं कहती जाऊंगी, आप लिख लीजिए। ठीक है, मुखिया मुख सो चाहिए, अब पहले पंक्ति में पढ़ रही हूँ। मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, पालई पोसई सकल अंग तुलसी सहित विवेक। मुखिया का अर्थ है नेता, मुख ये जो मुंह होता है उसे कहते हैं मुंह, सो, सो का अर्थ है ऐसे, ठीक है। खान पान अर्थात खाने पीने के लिए, पालई पोसई, पालई का अर्थ है पालना, ठीक है, पोसई पहुँचना, ठीक है, सब तरफ़ पहुँच जाना, ठीक है। सकल पूरी तरह से, सकल करते पूरी तरह से अंग, शरीर, ठीक है। तुलसी सहित विवेक विवेक समझदारी। अब यहाँ पे जो है मैं उसका भावार्थ समझाऊँगी। यहाँ पे तुलसीदास ने मुखिया और मुँह, मुख मुख अर्थात मुँह, मुखिया अर्थात ने, नेता, घर का जो नेता रहता है उसे, ठीक है, जो बड़े होते हैं, जैसे हमारे घर में हमारे पिताजी बड़े हैं, ठीक है, वो हेड है, मुख नेता है घर के। इसी तरह तो नेता को कैसे रहना चाहिए? मुँह के समान रहना चाहिए। इस मुँह के समान रहना चाहिए। क्यों मुँह के समान रहना चाहिए? क्योंकि मुँह जो भी खाता है, पीता है, वो जो खाता पीता है वो पूरे क्या है, शरीर में पहुँचता है, जिससे हमारा शरीर क्या है, सेहतमंद होता है, स्वस्थ रहता है, ठीक है। तो जिस तरह मुँह खाने पीने का प्रयोग के लिए करते हैं, जो हम खाते पीते हैं वो पूरे शरीर को, पूरे अंग को पहुँचता है, जिससे हमारा आ, हम स्वस्थ रहते हैं। इसी तरह मुखिया को भी ऐसे ही होना चाहिए। वो जो भी कार्य करे, जो भी कार्य करे उससे दूसरों को लाभ होना चाहिए, ठीक है। उसके ऐसे निर्णय, ऐसे कार्य से जो है दूसरों को लाभ होना चाहिए। वो जो भी निर्णय ले, वो जो भी फैसला ले, जो भी कार्य करे, तो वो उसका लाभ जो है दूसरों को होना चाहिए। जिस तरह मुँह खाने पीने का, हम जब खाते पीते हैं तो जो अन्न जो है हमारे पूरे शरीर को पहुँचता है और हम हमें क्या स्वस्थ बनाता है, हमारे लाभ के लिए पहुँचता है ना, तो उससे हम स्वस्थ बनते हैं। तो इसी तरह मुँह की तरह ही क्या है, मुखिया को होना चाहिए, नेता को होना चाहिए, हमारे घर के बड़ों को होना चाहिए कि वो जो भी कार्य करे, जो भी निर्णय करे, तो वो क्या है, सभी को लाभदायक होना चाहिए। उनका जो भी फैसला है या कार्य है वो क्या है, सभी को लाभदायक होना चाहिए या सभी को इसका फल मिलना चाहिए, अच्छा फल मिलना चाहिए। उनका जो भी निर्णय है, उनके जो भी कार्य है, उससे जो है सभी को अच्छे फल मिलने चाहिए। यहाँ पर तुलसीदास ने यही कहा है कि, फिर एक बार बोल दूं मैं, मुखिया को किस तरह होनी चाहिए, मुंह के समान होना चाहिए। मुंह खाने पीने का काम अकेला करता है वो, ये मुंह जो है अकेला करता है, दो मुंह नहीं है हमारे, एक ही मुंह है ना, तो ये खाने पीने का काम अकेला करता है। तो जब हम खाते पीते हैं तो वो क्या है, पूरे शरीर, सारे अंग में क्या है, उसका पालन पोषण होता है, ठीक है, और सभी पूरे शरीर को उसका लाभ होता है। तो इसी तरह मुखिया को भी क्या है, आ, ऐसे कार्य करना चाहिए, ऐसे काम करना चाहिए, ऐसे निर्णय लेना चाहिए जिससे सभी को उसका फल अच्छा मिले, उसे लाभ मिले, सभी को लाभ हो उसको, उससे। ठीक है? पहली पंक्ति में यही बताया गया है। दूसरी पंक्ति पढ़ूं। जड़ चेतन गुण दोष में विश्व किन्हीं करतार, संत हंस गुण गहिए गहिए पाए, परिहरि वारी विकार। तो सबसे पहले भावार्थ जो कठिन शब्द है उसके अर्थ बताती चलूँ। जड़ चेतन अर्थात निर्जीव और जीव, ठीक है? निर्जीव जीव, निर्जीव और जीव जो है वो गुण दोष में अर्थात जिसमें गुण होता है अच्छाई, दोष में बुराई, ठीक है? ये विश्व विश्व अर्थात संसार, जगत, दुनिया। किन्हीं किन्हीं का अर्थ है कन, किया, किन्हीं का अर्थ है किया। करतार करतार का अर्थ है सृष्टि करता, अर्थात दुनिया भगवान भगवान जो है वो दुनिया जिसने बनाई है, संसार जिसने बनाया है, उसे करतार कहते हैं। हंस तो पक्षी, ठीक है। पय का अर्थ है दूध, परिहरि का अर्थ है त्यागना, वारी का अर्थ है पानी, विकार का अर्थ है रूप लेना, ठीक है। तो यहाँ पे जो है दूसरा जो भावार्थ ये है, Goswamy Tulasidas कहते हैं कि ये सृष्टि कर, करता जो है उन्होंने संसार में बहुत तरह के मनुष्य बनाए हैं, विभिन्न विभिन्न मनुष्य बनाए हैं। कोई समझदार है, कोई नासमझ है, कोई दोष है, जो दोष है या बुरा है, ठीक है, और जो अच्छा है, ठीक है, जिसमें मानवता है, हाँ, तो कई तरह के उन्होंने संसार में मनुष्य बनाए हैं, जिसमें दोष भी है, नासमझ भी है, समझदार भी है, बुरा भी है, अच्छा भी है, और और जो भी है विभिन्न तरह के जो मनुष्य संसार में भरे पड़े हैं। मगर जो अच्छे व्यक्ति है, संत यहाँ पर क्या है, संत अर्थात वो संत नहीं जो साधु संत कहते हैं वो संत नहीं है, यहाँ पे संत का अर्थ है अच्छे लोग, ठीक है। अच्छे लोग क्या करते हैं, जो बुराई है, जो गलत है, ठीक है, उनसे क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। झूठ को, गलत को, बुराई को, अभिमान को, हर एक बात को जो है, जो इस संसार में अच्छी नहीं है, उस बातों को क्या है, छोड़कर सही रास्ता पकड़ते हैं, सच्चाई के रास्ता, सत्य की राह पर चलते हैं और क्या है, अच्छे कर्म करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो संत लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, वो क्या करते हैं, बुराई को छोड़कर, गलत कामों को छोड़कर या झूठ को छोड़कर, या फिर अभिमान को छोड़कर, ये जो चीज़ें हैं जो गलत है संसार के लिए तो ये सब चीज़ों को छोड़कर अच्छे पथ पर चलते हैं, अच्छे विचार रख करके सच्चाई, सत्य पे चलकर चलते हैं। कैसे चलते हैं? जैसे हंस पक्षी जो है, अगर आप हम देखो हंस पक्षी के सामने आप लोग दूध में पानी डाल दो, दूध में पानी मिलाकर रख दो तो वो क्या करता है? जो दूध है उसको ही उतना वो पीता है, पानी को छोड़ देता है, ठीक है? तो ऐसी तरह मनुष्य जो है, अच्छे मनुष्य जो है, अच्छे व्यक्ति जो है, बुरी आदतों को, गलत कामों को, झूठ को छोड़कर सत्य पर चलते हैं, अच्छी आदतों पर चलते हैं, अच्छे काम कार्य के लिए चलते हैं, ठीक है? सभी गलत कामों से क्या है, वो दूर हो जाते हैं, छोड़ देते हैं उनको, और अच्छे काम, सत्य बोलना, सत्य की राह पर चलना, उसे वो अपनाते हैं। जिस तरह हंस पक्षी जो है दूध को उतना ही वो पीता है और पानी को छोड़ देता है, इसी तरह संत जो है, अच्छे व्यक्ति जो है, अच्छे कामों को अपना कर बुरे कामों को छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर इस पंक्ति का इतना ही भावार्थ है। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये भावार्थ समझा होगा। अब तीसरी पंक्ति जो है, दया धर्म का मोल है, पाप मोल अभिमान, तुलसी दया न छाड़िए जब लग घट में प्राण। अब हम हम लोग देखते हैं, हम इतने बड़े हो गए हैं, हमारे धर्मों में कोई भी धर्म पकड़ लो तुम, कोई भी धर्म, चाहे वो क्रिश्चियन हो, जैन हो, बौद्ध हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी धर्म हो, उसमें ये नहीं बताते थे कि गलत काम करो, किसी को सताओ, किसी को, किसी का अपमान करो, किसी को बुरा बोलो, कुछ भी चोरी करो, ठीक है, खून करो, कुछ भी गलत बात नहीं है। कौन से भी धर्म में ऐसे नहीं है, किसी के भी भगवान ऐसे नहीं कहते कि गलत काम करो, मैं तुम लोग को क्या करूँगा, पुण्य दूंगा या तुम्हें आ, कुछ उसके बदले कुछ दूंगा। नहीं, किसी के धर्म में ऐसे नहीं है। तो यहाँ पर भी स्वामी जो है तुलसीदास कहते हैं कि धर्म जो है यही सिखाता है हमें कि दया करो, अच्छे काम करो, ठीक है, सच्चाई के पथ पर चलो। तो दया जो है वो धर्म का मूल है। हम दया करेंगे तो ये क्या है, धर्म का मूल है। अब समझो कोई अंधा रास्ता क्रॉस करना चाह रहा है, उसे जाना है और वो कर नहीं पा रहा है, अंधा जो है कर नहीं पा रहा है, और हम चले मस्ती में घूम रहे फिर रहे हैं, कोई तो जिसमें मानवता है, जिसका धर्म अटल है। कोई है हमारे में बहुत ऐसे लोग हैं जिनमें दया है, दया की भावना है, ठीक है, प्रेम की भावना है, ठीक है, सत्य पर चलने की भावना है, बहुत है ऐसे मनुष्य। तो अब किसी अंधे को रास्ता क्रॉस करना है तो कोई भी आकर क्या है उसे रास्ता क्रॉस करेगा, या किसी को मार खाते हुए कोई देख नहीं पाता तो उसे बचाने के लिए, ये सब क्या है, दया है, जो हमारा धर्म सिखाता है हमें कि दया क्या है, दया धर्म का मोल है, अर्थात हमारे तुम्हें ये करना है, ये धर्म में है हमारे, तो हम करने के लिए जाते हैं। तो इसी तरह जो है धर्म में जो है हमारे दया क्या है, मोल है, उसका कुछ आ, क्या है, महत्व है, दया का महत्व है। तो यहाँ पर तुलसीदास कहते हैं जिस धर्म हमारे धर्म में क्या है, दया है, तो दया क्या है, धर्म का मोल है, यही हमें सिखाता है, धर्म यही सिखाता है कि किसी के ऊपर दया करो, ठीक है, किसी पर क्या है, आ, किसी की सहायता करो, सत्य की राह पर चलो, ये सब हमें धर्म सिखाता है, तो हम करते हैं। क्यों? हमें पुण्य कमाना होता है, ठीक है। तो हमारे मन मानता नहीं है कि हम गलत रास्ते पे चले, ठीक है, गलत गलत राह पथ पर चले। तो यहाँ पर यही कह रहे हैं कि धर्म जो है, दया दया जो है धर्म का मोल है, और पाप मोल अभिमान। अभिमान, जो भी व्यक्ति अभिमान से रहता है वो क्या है, पाप है। किसी भी व्यक्ति में क्या है, अभिमान नहीं होनी चाहिए। अगर कोई समझो आ, कोई बड़ा आदमी बड़ा आदमी या बोलो अपने बड़े जो हैं वो आए हैं और हम हम बहुत ही पैसे वाले हैं और हम घमंड कर रहे हैं, अभिमान कर रहे हैं, उनके सामने नहीं जाएंगे, तो ये गलत है। वो बड़े हैं, हमें उनके सामने जाना है। और क्या है, पैसा अपनी जगह होता है, ठीक है, पैसा अपनी पदवी अपनी जगह होती है, हम कितना भी करेंगे उनके सामने छोटे ही हैं, तो हमें क्या है, झुक कर रहना है। तो ये जो है हमारा धर्म सिखाता है। अगर हम उनके सामने अभिमान करेंगे तो ये पाप है। हम खुद बढ़कर उनसे आ, क्या आदर से बात करना चाहिए, हमें रिस्पेक्ट से बात करना चाहिए, ना कि अभिमान करें। हमारे पास इतनी डिग्री है और हमारे पास इतना पैसा है, हमें ये सब नहीं करना चाहिए। ये क्या है, अभिमान क्या है, पाप है। तो हमारे धर्म में अभिमान जो है पाप है। तो यहाँ पर तुलसीदास यही कह रहे हैं कि दया क्या है, धर्म का मोल है, और अभिमान क्या है, पाप है, ठीक है।
और कहते हैं कि जब तक हम हमारे शरीर में प्राण है, तब तक क्या है हमें दया से रहना चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए दूसरों की, आदर दूसरों का करना चाहिए। अभिमान से नहीं जीना है। अभिमान करने वालों को कोई पसंद नहीं करता। जो भी अभिमान में रहता है, उसे कोई भी व्यक्ति पसंद नहीं करता। इसीलिए जब तक शरीर में प्राण है, तब तक क्या है, हमें दया करते रहना है सहायता करती रहनी है, हमें आदर दूसरों का करते रहना है। तो यहाँ पर कवि यही कह रहे हैं, मानव में, मानव को अपना अभिमान छोड़कर दयालु बनना चाहिए। जब तक हमारे मन में, हमारे शरीर में प्राण है, तब तक क्या है, अभिमान को हमें छोड़ना चाहिए, त्यागना चाहिए, भूल जाना चाहिए और क्या है, आदर से और दया से हमें रहना चाहिए। इसका सबका तात्पर्य यही है कि हमें सभी के साथ, तुलसीदास कहते हैं कि हमारे जो दया जो है धर्म का मोल है, हमारे धर्म में जो है दया करना चाहिए, सभी पर सहायता करनी चाहिए, यही क्या है उसका मोल है। तो दया क्या है, धर्म का मोल है। जो अभिमान करता है वो पापी होता है, ठीक है, उसे कहीं पे भी जगह नहीं होती, कोई भी व्यक्ति उसका आदर नहीं करता। तो हमारे यहाँ पर अभिमान नहीं करना चाहिए। अभिमान क्या है, पाप है, ठीक है। आदर करना, सहायता करना, और जब तक हमारे शरीर में प्राण है तो हमें क्या है, अभिमान को छोड़कर, ठीक है, दया करते हुए निकलना है, जीवन बिताना है। कवि यही कह रहे हैं। तीसरा, चौथी पंक्ति है, तुलसी साथी विपत्ति के विद्या विनय विवेक, साहस सुकृत सुकृति सुसत्यव्रत राम भरोसे एक। अब यहाँ पे कवि कहते हैं कि जब संकट आता है, जब भी संकट आता है हम क्या करते हैं, घबराते हैं, कुछ समझ में नहीं आता।